नमस्कार सर।
नमस्कार।
ट्रॉपिकल एग्रो सिस्टम से मैं शिशपाल सिंह। आज दिनांक 24 दिसंबर 2019 को हम आए हैं फ़ील्ड विज़िट के लिए। हमारे साथ वो किसान भी हैं, मिलवाते हैं उनसे। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
सर, आप अपना संक्षिप्त परिचय दें।
मेरा नाम अनूप अवस्थी, ग्राम मनिकापुर, पोस्ट खबरियापुर, डिस्ट्रिक्ट कन्नौज।
अच्छा अवस्थी जी, हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि आपने अपने आलू की फ़सल में बीज शोधन से लेकर के अब तक हमारी कंपनी के कौन कौन से प्रोडक्ट इस्तेमाल कर चुके हैं?
जी, मैंने बीज शोधन में टैग पॉली का इस्तेमाल किया
जी।
और खाद के साथ नैनो कैल और टैग बानिक सुपर, ये दो प्रोडक्ट खाद के साथ दिए।
उसके बाद आपने क्या
उसके बाद यूरिया के साथ नैनो जिंक और नासा,
जी।
दो प्रोडक्ट ये यूरिया के साथ दी टॉप ड्रेसिंग में।
जी।
और अब ये आलू पैंतालीस दिन का हो गया तो पहला छिड़काव मैंने रिवाइव और आपका नया प्रोडक्ट है टैग स्टार्ट, उसको साथ में मिलाकर पहला स्प्रे किया, पहले स्प्रे।
स्प्रे पहले स्प्रे में किया है। तो आपको जो आलू देख रहे हैं कैसा महसूस हो रहा है?
आलू अच्छा है, पिछली साल से तो बहुत अच्छा है।
अच्छा।
हाँ, डेढ़ गुना अच्छा है पिछले साल से।
अच्छा, पिछले साल से अच्छी फ़सल आपको दिख रही।
जी।
क्या आपने जैसे टैग बायोनिक सुपर हमारा इस्तेमाल किया है नीचे और नैनो कैल इस्तेमाल किया है, उन प्रोडक्ट के क्या अनुभव रहे आपके? आप उसको तो पहले से यूज़ कर रहे हैं।
टैग बायोनिक सुपर बहुत अच्छा है, इसमें डीएपी कम कर दो तो भी फसल पे कोई ज़्यादा असर नहीं होता है।
अच्छा, फ़सल जो है प्रॉपर अच्छी तरह से चलती रहती, फास्फोरस की डिफिशियंसी पौधे में नहीं आती।
हाँ, अच्छी तरह से होती है। नहीं।
अच्छा, तो बाकी नैनो कैल उसमें कैल्शियम है, बाकी अन्य भी बहुत से न्यूट्रिएंट हैं।
नैनो कैल में तो है, है ही सब चीज़ है, न्यूट्रिएंट है, वो भी अच्छा है।
तो अच्छा, तो
अभी टैग स्टार्ट पहली बार लगाया है, इसके रिजल्ट तो अभी तो बहुत अच्छे मालूम पड़ रहे हैं।
अच्छा, अभी बहुत अच्छे दिख रहे हैं।
हाँ, ये पौधा बहुत अच्छा ग्रोथ पे है।
जैसे हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं कि जैसे पौधे जो हैं प्रॉपर पूरा एक साथ दिखाई दे रहे हैं और मोटे भी हैं। तो
और हमारे गांव के ये लोग हैं, ये भी बता रहे हैं, इनसे पूछिए।
जी अच्छा, आप जानकारी देंगे कि कैसा आपको ये खेत लग रहा है?
आलू पर पर डेढ़ गुना अच्छा है क्या।
अच्छा, पिछली साल से अच्छा है इस खेत में।
हाँ।
अच्छा, तो बाकी और जैसे कलर है, पत्ती का साइज़ है, तना है, इसको देख करके आप संतुष्ट हैं?
बहुत बढ़िया है पत्ती चौड़ी है और फैली हुई है सिमटी सिमटाई नहीं है।
अच्छा, इस बार आपने भी बीज शोधन में टैगपोली इस्तेमाल किया है क्या?
जी।
अच्छा, ठीक है। जुड़े रहें ट्रॉपिकल के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।